जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस नई वीडियो में। दोस्तों, जिस वैकेंसी का काफ़ी लंबे समय से इंतजार था वो वैकेंसी निकल चुकी है। जी हाँ, RRB NTPC की जो ट्वेल्थ लेवल की जो पोस्ट है उनके लिए जो नोटिफिकेशन है जारी हो चुका है। और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि इस नोटिफिकेशन के अंदर एक्स सर्विसमैन के लिए क्या क्या है, टोटल कितनी वैकेंसी है आरआरबी वाइज जो कि एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व हैं, और एक्स सर्विसमैन के एज रिलैक्सेशन या बाकी चीज़ों के बारे में भी आज हम इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। दोस्तों, सैनिकों से जुड़ी सारी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएं ताकि सारी लेटेस्ट जानकारी आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो इसके जो नोटिफिकेशन है वो कल यानी कि 20 सितंबर 2024 को आउट हो गया था और इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो आज से यानी कि 21 सितंबर 2024 से स्टार्ट हो चुके हैं। फॉर्म्स को जो फिलअप करने की लास्ट डेट है वो 20 अक्टूबर 2024 है, यानी कि लगभग एक महीना है आपके पास फॉर्म्स को फिलअप करने के लिए। बात करें फ़ीस की कि अगर आप ऑनलाइन फॉर्म की जो डेट है उसको समाप्त होने के बाद अगर फ़ीस पेमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए जो टाइम है वो 21 अक्टूबर से लेकर के 22 अक्टूबर यानी कि दो दिन आपको इसमें मिलेंगे। और अगर आपने एप्लीकेशन के अंदर कुछ अमेंड करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको 23 अक्टूबर 2024 से 1 नवंबर 2024 तक का समय मिलेगा। उस बीच आप इस अपनी जो एप्लीकेशन है उसके अंदर अमेंडमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, बात करें पोस्ट की तो यहाँ पर जो पोस्टें चार हैं जो कि अंडर ग्रेजुएट यानी कि ट्वेल्थ लेवल की जो पोस्टें हैं, इसमें सबसे पहले कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, इसके बाद अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट, तीसरा है जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और चौथा है ट्रेन क्लर्क। दोस्तों, ये सारी वैकेंसी काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है, काफ़ी अच्छी पोस्ट मानी जाती है एनटीपीसी की। बात करें पे लेवल की तो इसमें जो कमर्शियल कम टिकट क्लर्क है उसका जो सैलरी है पे लेवल थ्री में आता है, जिसका कि बेसिक इक्कीस हज़ार सात सौ से स्टार्ट होता है। बात करें ग्रॉस सैलरी की तो इनकी जो ग्रॉस सैलरी होगी लगभग पैंतालीस से लेकर के पचास हज़ार के आसपास होगी। बाकी की जो तीनों पोस्टें हैं account clerk cum typist, junior clerk cum typist और ट्रेन क्लर्क, ये सारी पे लेवल टू में आती है, जिनका की जो बेसिक है उन्नीस हज़ार नौ सौ से स्टार्ट होता है। बात करें ग्रॉस सैलरी की तो इनकी जो ग्रॉस सैलरी होगी लगभग चालीस से लेकर के पैंतालीस हज़ार इनिशियल होगी। उसके बाद जैसे जैसे आपकी सर्विस होती जाएगी आपके इंक्रीमेंट इसमें बढ़ते जाएंगे। दोस्तों, इसमें जो एज है नॉर्मली इन जो पोस्ट्स के लिए जो एज है अठारह से लेकर के तीस वर्ष रखी जाती थी, लेकिन इस जो वैकेंसी है इस वाली जो सी एन के अंदर ये जो पोस्ट का जो एज है वो अठारह से लेकर के तैंतीस वर्ष कर दिया गया है, क्योंकि जो लोग कोविड से प्रभावित हुए हैं उनके लिए उसको तीन साल की इसमें छूट दी गई है। तो यहाँ पर अठारह से लेकर के तैंतीस साल है। एक्स सर्विसमैन के लिए एज में छूट है, जिसको कि हम आगे अलग से इसमें डिस्कस करेंगे। बात करें टोटल वैकेंसी की कि टोटल कितनी वैकेंसी है, तो यहाँ पर टोटल जो वैकेंसी है सभी आरआरबीज़ की मिलेगी वो तीन हज़ार चार सौ पैंतालीस है। अभी हम देखते हैं कि आरआरबी वाइज टोटल कैटेगरीज की वैकेंसी कैसे है। वैसे तो यहाँ पर सभी सारी कैटेगरीज की वैकेंसी है, लेकिन हम यहाँ पर बात करेंगे केवल एक्स सर्विसमैन की वैकेंसी की। तो दोस्तों, जो अहमदाबाद आरआरबी है उसके अंदर टोटल एक्स सर्विसमैन की बीस वैकेंसी है, जिनमें सबसे ज़्यादा पंद्रह vacancy commercial cum ticket clerk की है। इसके बाद बात करें आरआरबी अजमेर की, तो यहाँ पर एक्स सर्विसमैन के लिए टोटल छः वैकेंसी है।
आरआरबी बेंगलुरु के अंदर एक्स सर्विसमैन के लिए छः वैकेंसी है। आरआरबी भोपाल में एक्स सर्विसमैन के लिए पाँच वैकेंसी है। आरआरबी भुवनेश्वर में एक्स सर्विसमैन के लिए पाँच वैकेंसी है। आरआरबी बिलासपुर में एक्स सर्विसमैन के लिए सोलह वैकेंसी है। इसके बाद आरआरबी चंडीगढ़ के अंदर एक्स सर्विसमैन के लिए चौबीस वैकेंसी हैं, जिनमें से बारह वैकेंसी हैं जो सबसे ज़्यादा जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए है। दोस्तों, बात करें चेन्नई की तो यहाँ पर एक्स सर्विसमैन के लिए टोटल उन्नीस वैकेंसी रिजर्व है। आरआरबी गोरखपुर में बारह वैकेंसी है एक्स सर्विसमैन के लिए। आरआरबी गुवाहाटी के अंदर टोटल उन्नीस वैकेंसी है एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व है। आरआरबी जम्मू श्रीनगर के अंदर चौदह वैकेंसी है एक्स सर्विसमैन के लिए जो रिजर्व है। आरआरबी कोलकाता की बात करें तो यहाँ पर 47 वैकेंसी है जो कि एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व है। इसके बाद बात करते हैं आरआरबी मालदा की, यहाँ पर एक वैकेंसी है एक्स सर्विसमैन के लिए। इसके बाद आरआरबी मुंबई काफ़, काफ़ी बड़ा आरआरबी है, यहाँ पर 69 वैकेंसी है जो कि एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व है और इसमें सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी है कमर्शियल कम टिकट क्लर्क की है। दोस्तों आरआरबी मुजफ्फरपुर के अंदर सात वैकेंसी है एक्स सर्विसमैन के लिए। इसके बाद आरआरबी पटना के अंदर एक वैकेंसी एक्स सर्विसमैन के लिए और आरआरबी प्रयागराज के अंदर 38 वैकेंसी है एक्स सर्विसमैन के लिए। आरआरबी रांची के अंदर आठ वैकेंसी है एक्स सर्विसमैन के लिए। आरआरबी सिकंदराबाद के अंदर नौ वैकेंसी है एक्स सर्विसमैन के लिए। आरआरबी सिलीगुड़ी के अंदर चार वैकेंसी एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व है और जो आरआरबी तिरुवनंतपुरम है उसके अंदर बारह वैकेंसी एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व है। तो इस प्रकार से देखें टोटल तीन सौ बयालीस वैकेंसी है जो कि एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व है। दोस्तों बात कर लेते हैं एज रिलैक्सेशन की। तो जैसे कि आ, मैं बता चुका हूँ कि इसमें जो 18 से लेकर के 33 वर्ष तक नॉर्मल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और एक्स सर्विसमैन को इसमें छूट किस प्रकार से है वो इसमें आप इस स्लाइड में हम देख लेते हैं। तो दोस्तों एक्स सर्विसमैन जो भी अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हैं उनको अपनी प्रेजेंट एज में से अपनी सर्विस को माइनस करना है और उनको तीन साल और माइनस करना है। उसके बाद जो उनकी एज है थर्टी थ्री ईयर से कम होनी चाहिए। बात करें ओबीसी एनसीएल एक्स सर्विसमैन की तो यहाँ पर उनको अपनी प्रेजेंट एज में से अपनी सर्विस को माइनस करना है प्लस उनको छः साल और माइनस करना है और उसके बाद जो उनकी एज है थर्टी थ्री ईयर से कम होनी चाहिए। बात करें S C S T ex serviceman की तो उनको अपनी प्रेजेंट एज में से सेना की सर्विस को माइनस करना है और उसके बाद उनको आठ साल और माइनस करना है और उसके बाद जो उनकी एज है थर्टी थ्री ईयर से कम होनी चाहिए। बात करें सर्विंग सोल्जर्स की, जो लोग सेना में नौकरी कर रहे हैं और एक्स सर्विसमैन कोटे में अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उनके लिए इसमें जो डेट दी गई है उनको 20 अक्टूबर 2025 से पहले पहले रिटायर होना होगा। तो जिन लोगों का डिस्चार्ज अगले साल अक्टूबर से पहले पहले है वो भी इसमें एक्स सर्विसमैन कोटे के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन पहले बता चुका हूँ, जो लोग भी 12th PASS हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक्स सर्विसमैन को इसमें एक बार दो सौ पचास रुपये की फ़ीस पे करनी पड़ेगी, लेकिन जैसे वो सी बी टी वन के अंदर अपीयर होता है उसके बाद ये उसको दो सौ पचास रुपये रिफंड हो जाएंगे। बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की तो सेम जैसा कि ग्रेजुएशन लेवल का था उसी के उसी के तर्ज के ऊपर इसी में भी दो सी बी टी होंगे, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा जिनको एप्लीकेबल है और उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। यहाँ पर सी बी I T एक जो टेस्ट था जो ग्रेजुएशन लेवल में था वो यहाँ पर इसमें नहीं होगा। बात करें सी बी टी वन की तो C B T one computer based test है, आपको कंप्यूटर पे ऑनलाइन एग्जाम देना है और ये जो एग्जाम होगा टोटल नब्बे मिनट का होगा। इसमें तीन सब्जेक्ट्स होंगे।
जनरल अवेयरनेस, मैथमेटिक्स और general intelligence and reasoning. General awareness के 40 क्वेश्चन होंगे, मैथ्स के 30 क्वेश्चन होंगे और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के 30 क्वेश्चन होंगे। टोटल इसमें 100 क्वेश्चन होंगे। दोस्तों इसमें वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग भी है। बात करें सी बी टी टू की तो यह भी आपका 90 मिनट का होगा। इसमें जनरल अवेयरनेस 50 नंबर की, मैथमेटिक्स 35 नंबर की और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग 35 नंबर की होगी। टोटल इसमें 120 क्वेश्चन होंगे और इसमें भी वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग है। दोस्तों अभी देख लेते हैं कि इसमें जो स्किल टेस्ट है वो कौन कौन सी पोस्ट के लिए होगा। तो इसमें जो दो पोस्ट हैं, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट और जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, क्योंकि जो पोस्ट के अंदर ही टाइपिस्ट लिखा हुआ है तो इन्हीं दो पोस्टों के लिए टाइपिंग टेस्ट होगा। तो जिन लोगों को टाइपिंग में प्रॉब्लम है उन लोगों के लिए बाकी की जो दो पोस्टें हैं, कमर्शियल कम टिकट क्लर्क और ट्रेन क्लर्क, इनमें टाइपिंग की आवश्यकता नहीं है। तो इनमें डायरेक्ट आपके दो सीबीटी होंगे और अगर आप उसमें अपेयर करते हैं और इसमें सिलेक्शन होता है तो आप उसमें आपको उसमें जॉब मिल जाएगा। दोस्तों स्किल टेस्ट, जिन लोगों को स्किल टेस्ट देना है उनको कम से कम 30 वर्ड पर मिनट की इंग्लिश की टाइपिंग या फिर 25 वर्ड पर मिनट की हिंदी की टाइपिंग आनी चाहिए कंप्यूटर के ऊपर। अभी देख लेते हैं कि इसमें आपको कैसे अप्लाई करना है। तो दोस्तों ये जितनी भी आर आर बीज़ का जो एड्रेस दिया गया है, आपको जिस आर आर बी से अप्लाई करना है आप उसमें जाके इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों एक चीज़ और आपको ध्यान में रखनी है कि अगर आप किसी दूसरी आर आर बी से ट्राई कर सकते हैं तो उसमें भी आप कर सकते हैं, उसमें ऐसा कोई बाउंडेशन नहीं है। बट आपको ये ध्यान रखना है कि एक बार अगर आपने कोई दूसरी आर आर बी ज्वाइन की तो लगभग आप पाँच से लेकर के दस साल तक आप आपको वहीं रहना पड़ेगा। आप आरआरबी का जो चेंज करना है या आपका जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग है वो पूरी तरह आपका रेलवे अथॉरिटीज़ के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन इनिशियली माना जाता है कि पाँच से दस साल आपका जो ट्रांसफ़र है वो होना काफ़ी मुश्किल है। तो दोस्तों कुल मिला के देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया जॉब है। ट्वेल्थ लेवल के हिसाब से देखा जाए तो one of the best job इसको मान सकते हैं, क्योंकि ये वैकेंसी काफ़ी टाइम बाद आती है। हालांकि रेलवे अभी कह रहा है कि ये वैकेंसी हर साल आएंगी, लेकिन आगे की हम भविष्य के कुछ बता नहीं सकते। तो इस बार जो ये वैकेंसी आई हैं ये काफ़ी यूनिक वैकेंसी है, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है और ट्वेल्थ लेवल के हिसाब से देखा जाए तो one of the best job इसको हम मान सकते हैं। तो जो भी 12th PASS है उनको ज़रूर इसमें अप्लाई करना चाहिए और इनको कोशिश करनी चाहिए सिलेक्शन लेने की। दोस्तों ये थी सारी जानकारी। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और बने रहें मेरे साथ इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।